इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों से लिखी जाएगी तेरी कहानी। कैसे प्रभु को सौंप दी तूने पूरी अपनी जिंदगानी। सच्चाई सफाई सादगी का नारा लगाकर भारत की बढ़ाई तूने शान। इस धरती को गुलिस्तां बनाया तू है शान हिंदुस्तान। कभी दुर्गा कभी शीतला बन वरदानों की वर्षा की। मातृ प्रेम लुटाया सब पर है रूहानी पालना की। तेरी शिक्षाओं की कुंजी ब्रह्मा वत्सों द्वारा पाई है। तेरी यादों को संजोकर एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है। Companion of God Dadi Janki.
नमस्कार, ओम शांति। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का companion of God Dadi Janki कार्यक्रम में। प्रिय भाई बहनों, सारे विश्व में कितनी थोड़ी सी कोटों में कोई आत्माएं हैं जिन्हें स्वयं भगवान ने विश्व सेवा के निमित्त बनाया है। उनमें से एक थी हमारी Dadi Janki जी। दादी जी सदा इस रूहानी नशे में रहती थी। फ्रेंड्स, स्वमान और अभिमान में अंतर तो बहुत बड़ा है, परंतु इन दोनों के बीच एक बहुत पतली सी रेखा है जिसका ज्ञान दादी जी को भली भांति था। वो सदा इस स्वमान में रहती कि मैं निमित्त हूँ, मैं मास्टर विश्व निर्माता हूँ, करनहार हूँ, परंतु कराने वाला करावनहार तो वह परमपिता परमात्मा ही है और यह उसी की दी हुई सेवा है। इसलिए हमने कभी भी दादी जी में अभिमान का अंश भी नहीं देखा। तो चलिए सुनते हैं दादी जी की कहानी हमारे वरिष्ठ भाई बहनों की जुबानी। आज हमारे साथ जुड़े हैं आदरणीय राजयोगिनी ब्रह्मा कुमारी आशा दीदी जी, जो ब्रह्मा कुमारी संस्था में एक वरिष्ठ शिक्षिका के रूप में कार्यरत हैं। वर्तमान में आप गुड़गांव में स्थित ब्रह्मा कुमारी के ओम शांति रिट्रीट सेंटर के डायरेक्टर हैं और ब्रह्मा कुमारी की एडमिनिस्ट्रेटर्स विंग की आप चेयरपर्सन भी हैं। तो आइए सुनते हैं आशा दीदी से दादी जी के साथ के उनके अपने अनुभव। दीदी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। ओम शांति।
ओम शांति।
आ, दीदी, हम बहुत सारे अनुभव आपसे जानेंगे दादी जी के, लेकिन उससे पहले हम आ, ये जानना चाहते हैं कि आप इस संस्था के संपर्क में कब आए, कैसे आए, कौन सी बात ऐसी विशेष थी जो आपको इतनी अच्छी लगी कि आपने अपना सारा जीवन यहाँ देने का निश्चय किया?
इस परिवार से मैं कहूँगी, जिसको संस्था भी कह सकते हैं,
हम्म। जी जी।
मात्र जब मेरी आयु साढ़े आठ वर्ष की थी,
जी।
ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1958,
जी। जी।
और कानपुर में
हम्म, हम्म।
आना हुआ, और वह भी लौकिक पिताजी के माध्यम से।
हाँ जी। जी, जी।
पहले लौकिक पिताजी गए, उसके बाद फिर सारा परिवार चल पड़ा।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
बाल्यकाल में ही
हाँ।
एक ऐसी बात बुद्धि पर इम्प्रिंट हो गई थी,
हम्म।
और वो ये थी कि पिताजी किसी को ज्ञान सुना रहे थे, वो एंग्लो इंडियन थी,
हम्म, हम्म, हम्म।
और मैं भी ड्राइंग रूम में सुन रही थी।
हम्म।
उनको नहीं पता कि मैं सुन रही हूँ।
हम्म।
उन्होंने समझाते समझाते दो बातें बोली।
हम्म।
छोटी सी आयु थी।
जी, जी।
एक बोली कि जब इस दुनिया में आए हैं तो भेड़ चाल नहीं चलनी है।
हम्म। जी, बिल्कुल।
भेड़ चाल माना कॉमन रीत से जैसे सब लोग करते वैसे किया और चले गए।
जी। जी, जी।
ये जीवन मिला है कुछ विशेष करने के लिए, तो हायर एम दिमाग में सेट हो गई वो नन्ही सी एज में।
हाँ जी। विशेष करने के लिए, बिल्कुल। हम्म। जी।
और दूसरा उन्होंने बोलते बोलते उनको बोलते बोलते कहा कि जब कन्या होती है तो उसकी सब लोग पूजा करते हैं, वो शादी कर लेती है तो उसको सबके पांव छूने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। <laughs> जी। जी।
अब बाल अवस्था में तो कुछ नहीं पता शादी क्या है, लेकिन मैंने ये निश्चय उसी समय कर लिया कि मैंने किसी के पांव नहीं पड़ना।
जी। जी।
तो ये दो बातों ने मुझे बहुत मदद की।
जी। हम्म।
और तीसरी बात, क्योंकि जब आप ग्रो करते हैं स्कूल में, एक्सपोजर बहुत अच्छा था, इंग्लिश स्कूल था, और जो फ्रेंड्स थी वो डिफरेंट रिलीजियस बैकग्राउंड से थी, स्कूल क्रिश्चियन था, तो ऑब्जर्व करते थे इधर ये ज्ञान, बच्चों की क्लासेस होती थी हमारी, और उधर इन सबको हम देखते थे।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म। जी। हाँ जी। जी। हम्म। हम्म। जी, जी।
तो ग्रो करते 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 अपनी एजुकेशन जब तक मैंने कंप्लीट की, तो मैं ऑब्जर्व करती थी ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कहती है सो करती भी है।
हम्म, हम्म। हम्म। करती है। जी, बिल्कुल। हम्म।
तो इसमें स्ट्रेंथ।
हाँ जी।
और धन मैं कितना ही कमा लूँगी,
हम्म हम्म।
लेकिन किसी के जीवन का निर्माण कर सकना उससे ज़्यादा वैल्यूएबल और कुछ नहीं हो सकता।
हम्म हम्म। हंड्रेड परसेंट जी।
इसलिए फिर मैंने अपने एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद, कॉलेज में पढ़ाने के बाद, अच्छा एक्सपीरियंस लेने के बाद 1972 में अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया।
हम्म। हम्म। जी। जी। ओके, तो आपको कोई फैमिली से कोई अपोजिशन वगैरह कुछ नहीं सहन करना पड़ा?
फैमिली से कोई ऑपोजिशन ऐसे तो नहीं, क्योंकि मैं खुद भी विल पावर वाली थी और फादर मदर भी थे, परंतु फादर मदर ने मेरा टेस्ट खूब अच्छा लिया और थोड़ा बहुत नहीं अच्छा लिया, चार पांच टेस्ट लिए।
हम्म। हाँ। हम्म। मदद हम्म। हम्म। जी। अच्छा।
मैंने उन्हें कहा कि कोई भी बात होगी, आपको फैमिली हमारी बहुत बड़ी है, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा, I will face it.
हम्म। हम्म। hmm. Okay.
आपको जो कुछ कोई कहे आप बोलो आप इससे पूछ लो।
हम्म। अच्छा।
तो मैंने जवाब सारे दिए थे और फादर ने जब देखा कि इसका धन में भी कोई ममता नहीं है, इसकी और कोई चीज़ों में ममता नहीं है, इतनी अच्छी लुक्रेटिव जॉब इसने छोड़ दी और उसमें बहुत सक्सेसफुल थी, तो हर प्रकार से, तो फादर ने फिर मेरे को छुट्टी दी और ये भी कह दिया कि अगर बेटा कभी दिक्कत आ जाए तो तुम्हारे लिए घर के द्वार सदा खुले हैं।
<laughs> जी। हम्म। इंटरेस्ट नहीं है। हम्म। जी। जी, जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हाँ जी।
मैंने मन में ही ठान लिया कि एक बार कदम आगे बढ़ाया, पीछे मुड़ के नहीं देखना।
हम्म। हम्म।
उन्होंने खूब अच्छी तरह मेरी परीक्षाएं ली और वो राइट थे, क्योंकि हर माता पिता जब अपनी कन्या को किसी कार्य के लिए सौंपता है तो उसको अच्छी तरह से परखता है और माता पिता का ये फ़र्ज़ भी है।
जी, जी। जी, बिल्कुल। हम्म। या। हम्म। जी।
So I don't take it कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, वो उनका फ़र्ज़ था, कर्तव्य था, उन्होंने पालन किया।
हाँ जी। हम्म। हम्म, एग्जैक्टली। जी। जी, जी। तो आ, आपका मधुबन पहली बार आना कब हुआ यहाँ पर?
मधुबन में फर्स्ट टाइम 1959 में आई, जब मम्मा बाबा दोनों थे और 59 की वो याद बहुत स्पष्ट है दो बातों से।
जी, जी। हाँ जी। हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म।
जब बाबा से पहले मिले तो रास्ते भर बहनें कहते आई थी, याद रखना बाबा पूछेगा, छोटे से तो थे, बाबा कहेगा पहले मिले तो आपको कहना है हाँ बाबा पाँच साल पहले मिले, बच्चे थे रट लिया।
हम्म। जी। हाँ जी। हम्म। जी। जी।
लेकिन बाबा में क्या आकर्षण था, वो रूहानियत, वो चुंबकीय आकर्षण, बाबा के सामने जैसे कानपुर की पार्टी मिल रही थी, जब मेरा टर्न आया बाबा ने कहा बच्ची पहले बाबा से कभी मिली हो?
हम्म। हम्म। हाँ जी। हम्म।
मैंने कहा नहीं बाबा, मैं फर्स्ट टाइम मिल रही हूँ।
<laughs> जी।
फिर मुझे याद आया, अरे टीचर ने कहा था फाइव थाउजेंड ईयर्स, तो मैंने फट से बोला नहीं बाबा मैं पाँच हज़ार साल पहले मिली हूँ। बाबा खूब हंसे, उन्होंने मुझे अपनी गोद में ले लिया और मेरी पीठ थपथपाई और ये कहा कि बच्ची ने सबक अच्छा याद किया।
जी, जी, जी। हम्म। हम्म। <laughs> जी, जी, जी।
तो this was my first interaction with Baba.
हम्म।
और उसके बाद फिर बाबा जैसे परिवारों से मिलते थे, तो माँ पिता और मैं हम तीन जन गए थे।
हम्म। जी, जी।
तो उन दिनों में मधुबन ऐसा नहीं था जैसा आज है।
हाँ जी।
वहाँ तो फर्श भी मिट्टी का था, चेयर्स भी नहीं थी।
हम्म, हम्म। हम्म।
बाबा से जो मुलाकात हुई वो बाबा की चारपाई पर बाहर, बाबा के कमरे के बाहर चारपाई बिछा दी गई थी और उस चारपाई पर बाबा भी बैठे हैं, मदर फादर भी हैं और मैं भी हूँ।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म, हम्म,
तो बाबा ने मेरे लिए पिताजी को कहा कि बच्ची को पढ़ाना और इंग्लिश पढ़ाना, इसको मैं विदेश भेजूंगा।
हम्म। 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 जी, जी।
उन दिनों एक भी व्यक्ति कोई विदेश में नहीं था,
हाँ जी।
लेकिन बाबा विजनरी थे और उनका प्लान था।
विजनरी थे। हम्म, हम्म।
और आज हम देखते हैं 137 कंट्रीज में हैं हम, और बाबा ने मेरे को भेजा भी, बहुत भेजा।
हाँ जी, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ जी।
So this was my first visit to Madhuban.
hmm. तो आपने इतने, अम, जो संगठन को मधुबन में देखा, उसमें तो अभी हमारी दादियां भी थीं, तो वहाँ संगठन में क्या विशेषता आपको दिखाई देती थी? जो जितनी दादियां थी उन बाबा मतलब किस तरह उनकी पालना करते थे सबकी दादियों की?
एक्चुअली हम लोग क्योंकि बच्चे से आए ना, तो हम लोग को सेवा में खूब लगाते थे।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो सेवा हम लोग खूब करते थे।
हम्म।
और मम्मा
हाँ।
हम लोगों को जहाँ आज निर्वैर भाई का ऑफिस है, उन दिनों वहाँ पहाड़ी होती थी जहाँ कपड़े सूखते थे।
जी, जी। जी, जी। हाँ, हम्म।
तो मम्मा का जो रूम था, मम्मा अपनी खिड़की से हम लोगों को देखती थी, कन्याओं को।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मम्मा कहती थी, सवेरे हम लोग को बता देती थी मुरली रिवाइज करनी, और वहाँ जाके और मम्मा का रहता था।
हम्म।
इस पर मम्मा और बाबा के साथ बहुत इंटरेक्शंस होते थे।
हम्म। जी, जी।
परंतु जो दादियों की बात आपने पूछी है, तो क्योंकि बाल्यकाल से थे, तो ये एक सौभाग्य रहा है।
हाँ। हम्म।
मैं समझती हूँ शायद ही कोई दादी ऐसी होगी जिसने हमारे लौकिक घर को विजिट ना किया हो।
हम्म, हम्म। जी। अच्छा।
शायद ही कोई ऐसे दादा होंगे ना विजिट किया हो,
जी। हुँ।
एक बार नहीं अनेक बार।
जी।
वो भाग्य था।
जी, बिल्कुल।
तो दादियों की जो आपस में ऐसे जैसे आजकल हम बहनें आपस में मिलजुल करके काम करती हैं, करती हैं, तो ऑब्जर्वेशन में ये सब बाल अवस्था और चीज़ होती है।
हाँ जी। हुँ। हुँ।
लेकिन जब मैं ग्रो की और दादियों के साथ बहुत क्लोज क्वार्टर्स में रह कर के काम किया,
हुँ। हुँ, हुँ।
बाबा ने जो कूट कूट करके इन दादियों के अंदर कल्याणकारी वृत्ति भरी हुई है, वो अद्वितीय है।
हुँ। जी, जी। जी, जी।
जो संस्कारों की रॉयल्टी बाबा ने सिखाई है वो अद्वितीय है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
डिफरेंसेस अवश्य होते हैं, विचारों में भिन्नता अवश्य होती है, लेकिन अपने विचार को रखने का तरीका, ऐसा नहीं दादियों में डिफरेंसेस नहीं होते थे, होते थे, परंतु अपनी बात को रखने का तरीका और दूसरे को उसको एक्सेप्ट करने का तरीका, और तीसरा अगर दादी कि-, किसी के अंदर कुछ उसके विपरीत बात है उसको कहने का तरीका सुपर्ब।
जी। हुँ, हुँ। 100% जी, जी। जी। जी, जी। हुँ। हुँ। हाँ। हुँ, हुँ।
और उसके बाद फिर हम ये भी ऑब्जर्व करते थे सब एक हैं, सब एक हैं।
जी। हाँ जी।
बाबा ने इन दादियों के अंदर कूट कूट करके जो यूनिटी की भावना भरी हुई है, प्यार की भावना भरी हुई है, रूहानियत की भावना भरी हुई है, एक दूसरे को सम्मान देने की भावना भरी हुई है, उसका कोई मैच नहीं है।
हुँ। हाँ जी। हुँ, हुँ। जी, कुछ भी हो जाए पर संगठन ना टूटे। जी, बिल्कुल।
और संगठन के कारण से कुछ भी त्याग करना पड़े तो त्याग करने को तैयार है।
जी, जी। हुँ। 100% जी। हुँ।
ऐसे हमने सब दादियों का देखा। ये बाबा की पालना जो उनको इतनी ज़बरदस्त मिली कि आपका एक लक्ष्य है नव विश्व का निर्माण, और उसके लिए दादियाँ कैसे हम सबको बांध करके रखती थी।
हुँ। हुँ। जी, बिल्कुल। हुँ।
बाबा भी ऐसे करते थे। बाबा पिकनिक के द्वारा, मुरली के द्वारा, ब्रह्मा भोजन के द्वारा, खेल के द्वारा सब प्रकार के संस्कार बच्चों में भरते थे।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ।
भगवान की महिमा है, त्वमेव माता च पिता।
जी, बिल्कुल। जो पिता तुम जी।
तो बाबा ने मात पिता, शिक्षक, गुरु, सखा सब प्रकार से वो संस्कार, संसार के संस्कार दादियों में रॉयल रूप से भरे हुए हमें दिखाई देता था।
हुँ। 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 जी। जी। और Dadi Janki जी से आप पहली बार कब मिले? कैसी थी वो मुलाकात और दादी के साथ कैसा रिलेशन था आपका?
Dadi Janki के साथ फर्स्ट मुलाकात वो भी बहुत अल्प आयु में थी।
हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
हम लोग बैंगलोर शिफ्ट कर गए थे, तो बैंगलोर से जब मधुबन आते थे तो रास्ते में पूना आता था।
जी। हुँ, हुँ। जी।
और पूना में हृदय पुष्पा दादी की फैमिली होती थी और उसके साथ साथ ट्रेन भी चेंज करनी होती थी, Bangalore to Poona Deccan Queen.
हाँ जी, हाँ जी। जी, जी। जी।
और उसके बाद जो है दादी के पास जाते थे हम लोग, दादी हृदय पुष्पा ही लेके जाती थी।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो dadi janki अपने हाथ से खाना बना के खिलाती थी।
हुँ। हुँ।
ज़्यादा हैंड्स तो नहीं थे, सुंदरी बहन थी, दादी थी, परंतु अपने हाथ से खाना खिलाना।
जी। जी। हुँ।
और कभी कोई ऐसे समय पर हम चले गए जबकि आ, कोई टोली अवेलेबल नहीं है, दादी की जो भावना पालना की होती थी, दादी बादाम खिलाती थी।
हुँ। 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 जी, बिल्कुल।
तो ये फर्स्ट जो बहुत बाल्यकाल के या अपने थोड़े से स्टडी के टाइम के वो रहे।
हुँ। हुँ। हुँ।
लेकिन 1969 में बाबा के अव्यक्त होने के बाद जो फर्स्ट ट्रेनिंग हुई, जिसमें हम कुमारियाँ थीं, कॉलेज गोइंग कन्याएं थीं, हमारी शीलू बहन, मुन्नी बहन, ये सब उस ट्रेनिंग के, चंद्रिका बहन, आरती बहन, कॉलेज गोइंग गर्ल्स थी हम लोग।
हुँ। हुँ। जी। हाँ जी। हाँ जी, जी, जी। जी, जी। जी। हुँ, हुँ।
तो dadi janki ने,
हुँ।
ख़त्म हो गया, dadi janki को हम लोग कहते थे, ये जैसे गरुड़ पुराण में लिखा ना, ये करोगे तो ये होगा, ये करोगे तो,
हुँ। हुँ। हाँ जी, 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 जी।
तो हम उनको ऐसा ही समझते थे कि वो अगर तुम ऐसा करोगे तो ऐसा होगा।
<laughs> जी। जी।
फिर तो स्ट्रिक्ट थी, डिसिप्लिनेरियन थी और एकाग्रता वाली।
स्ट्रिक्ट थे। जी। हुँ।
मजाल है आप उनकी क्लास में दाएं बाएं देख जाओ, आपको सामने ही देखना है, उनको ही देखना है।
जी। जी। हाँ।
तो ये हम सब कन्याओं के अंदर ये बातें दादी जी क्लास लेते थे ना, तो कन्याओं के अंदर बिल्कुल स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन।
हाँ जी, हाँ जी।
एक इनकी क्लास ऐसी होती थी जो कि हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते थे, स्टैचूज की तरह बैठना और दादी से सुनना है, क्योंकि उनकी ज्ञान की गहराई भी तो इतनी होती थी, तो इसलिए हम लोग सब दत्तचित्त होकर के सुनते थे।
हुँ। <laughs> जी। हाँ जी। गहराई बहुत हाँ जी, हाँ जी। हुँ, हुँ, हुँ।
दादी ने जब ये ख़त्म हुई ना हमारी ट्रेनिंग और हम छुट्टी लेकर के जा रहे थे,
हाँ, हाँ। जी।
बस के पास थी मैं खड़ी, जो उन दिनों बस थी जो नीचे ले आती थी हम लोगों को, ट्रक था या बस थी कुछ, एक व्हीकल होती थी जिसका नाम हम लोगों ने रखा था नानक नाम जहाज है, वो डोलती हुई जाती थी।
हुँ। हुँ। जी, जी, बिल्कुल। जी। <laughs> जी।
तो कोई कुछ तो व्हीकल थी वो एग्जैक्टली याद, तो वहाँ पर थे।
हुँ।
तो दादी छुट्टी देने आए
हुँ।
और दादी ने मेरे को एक बात कही उस समय,
हुँ।
कि या मैं मैं औरों को छुट्टी दे रही थी तो दादी भी वहाँ थे, कुछ ऐसी थे।
हुँ।
तो दादी ने कहा तुम ना कल क्लास में गद्दी पर बैठकर ये पॉइंट सुनाना।
हुँ। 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 हाँ।
कौन सी?
हुँ।
न प्रभाव में आना है और न प्रभावित करना है।
हुँ। जी।
हम लोग यूथ थे, प्रभाव में नहीं आना मान लिया, प्रभावित क्यों नहीं करना, अपना इंप्रेशन तो डालना चाहिए।
जी। <laughs> जी।
लेकिन दादी जी समझा ने जब समझाया था तो बात समझ में आई थी कि शिव बाबा की तरफ सबका इशारा जाना चाहिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
गद्दी पर बैठ के मैंने ये बात बताई और मुझे अब रेट्रोस्पेक्ट याद आता है कि ये पॉइंट 69 से दादी ने शुरू कर दी थी,
हुँ। हाँ जी। 100% जी, जी, बिल्कुल।
ना प्रभाव में आओ और ना ही किसी को प्रभावित करो। तो इस प्रकार से दादी से मेरा फर्स्ट जो विविडली हम और उनको मैं समझदारी से अगर देखूं तो ये इंटरेक्शन है।
हुँ। हुँ। जी, अगर हम एक स्कोर बोर्ड बनाएँ 1 से अ, ट 10 तक, तो आप दादी जी को लवफुल और लॉफुल दोनों में से क्या स्कोर देंगे 1 टू 10?
मैं कहूँगी कि उनके लॉ में भी लव था,
हुँ, हुँ।
इसलिए I will totally give her love, loving, loveful.
okay. hmm.
हमने कभी दादी की आंख नहीं देखी,
जी, जी।
ये अच्छी बात थी।
हुँ। जी।
कभी दादी ने कुछ कहा हो, नेवर, ये एक भाग्य रहा है, नेवर।
हुँ। जी। जी। जी।
और Dadi janki के जो साथ मेरे फर्दर इंटरेक्शंस रहे वो भी एक से एक बढ़ कर के।
हुँ। हुँ। अ, दादी जी की ऐसी कौन-सी विशेष धारणा आपको लगती है जो आपको बहुत अंदर में टच करती है, फ़ील फ़ील अंदर में देती है?
दादी के साथ में कुछ एक ऐसी घटनाएं घटी।
हुँ। हुँ, हुँ।
मैं लंदन में थी,
जी, जी।
लंदन में मैं दादी को देखती थी, जयंती बहन और मैं सेवा पे गए हैं,
हुँ। हाँ जी।
हम रात को लौट के आते हैं वहाँ दस बजे तो शाम होती है समर्स में।
हुँ। हुँ, हुँ। जी।
दादी खाना बना के हम लोगों के लिए इंतज़ार करके बैठती थी
हुँ, हुँ।
और हमारे साथ खाती थी।
जी। हुँ।
और पहले जो सवेरे का बचा हुआ पहले वो सबको इक्वली डिवाइड, बहुत अच्छा लगता था।
हुँ। जी।
लंदन में दादी के साथ जो मैं रही उसमें दादी मुझे अपने साथ ले चलती थी जहाँ भी जाती थी।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
तो बैक सीट पे हम दोनों होते थे और दादी मुझसे कहती तुम प्रश्न पूछो।
हाँ जी। हुँ।
उन दिनों एक ऐसी घटना मेरे सम्मुख आई थी, तो मैंने दादी से सवाल किया।
हम्म, हम्म। जी।
मैंने कहा दादी ये आत्मा जिसके साथ मैंने इतना फेथफुली विश्वास रखा और इस व्यक्ति ने मेरा विश्वास तोड़ दिया,
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मेरा दिल नहीं करता मैं वहाँ पे जाऊँ, मेरा दिल नहीं करता मैं उसका फेस देखूं, मुझे अंदर से एकदम हो गया कि मैंने इतना विश्वास रखा और तोड़ दिया।
जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
दादी ने मुझे कहा इतना विश्वास डेवलप करने में तुमने कितना समय लिया?
जी।
दादी इतने साल लिए हैं।
हम्म।
कहते इतने सालों की इसको तुम एक घटना से तोड़ दोगी?
हम्म।
वेरी सेंसिबल थिंग।
जी बिल्कुल, बिल्कुल।
इतने सालों से आपने उस व्यक्ति पर विश्वास जमाने के लिए टाइम दिया
हम्म, इन्वेस्ट किया है, बिल्कुल।
और एक घटना से कि उसने तुम्हारे साथ झूठ बोल दिया, क्योंकि उस व्यक्ति ने मेरे साथ झूठ बोल दिया था और मैं झूठ को टॉलरेट नहीं कर सकती थी।
हम्म। हम्म। जी, जी।
झूठ जो उसने बोला तो मेरा विश्वास टूट गया।
हम्म।
मैंने कहा I don't want to work with that person.
हम्म।
दादी ने मेरे को ये बात समझाई, मुझे समझ में आई
हम्म। हम्म, हम्म।
कि जिस चीज़ को आपने डेवलप करने में इतना टाइम लगा दिया और एक घटना से आप उसे तोड़ रहे हो।
हम्म। हाँ जी।
आज मैं ये बात
हम्म।
बड़े-बड़े मैनेजमेंट लेक्चर्स में सुनाती हूँ, रिलेशनशिप्स में, और लोगों को भी समझ में आती है।
जी, जी, जी। जी, जी।
सबके साथ कुछ ना कुछ घटता है, संभल जाते हैं।
कुछ ना कुछ होता है, जी।
तो ये एक दादी की गिफ्ट थी उस समय जिसको मैं आज शेयर कर रही हूँ।
हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
दूसरा, मैं यूरोप टूर पर जा रही थी, लंदन से यूरोप टूर पर।
जी, जी।
दादी की ममता,
हम्म।
ये बात 1986 की है।
जी।
ममता कि विदेश में सारे यूरोप में सेंटर्स हैं, परंतु उन सेंटर्स पर कोई बहनों को ये नहीं है कि हमने किसकी खातिरी करनी है, कुछ करना, खाना बनाना क्या।
हम्म। जी।
दादी ने ब्रिज बहन को कहा, आशा जा रही है, इसको टोली अच्छी तरह से दे दो, वहाँ इसको खाने को क्या मिलेगा।
हाँ। हम्म। जी। <laughs> जी, इतना पहले से दादी ध्यान रख रहे हैं। जी।
क्योंकि they were all Europeans, it was beginning, शुरुआत की स्टेज थी।
हाँ, हाँ, हाँ। 100%।
वो ममता मैंने उनमें देखी।
हम्म, हम्म।
फिर जर्मनी में दादी जी और मेरी मुलाकात दोबारा होती है।
हम्म, हम्म।
कैन यू बिलीव,
हम्म।
दादी खाना बना के मेरे लिए लेके आए।
जी।
इसने इतने दिनों से खाया नहीं होगा,
हम्म।
मदरली लव दादी का कितना
जस्ट वो केवल एक टीचर नहीं थी, उसने आपका दिल जीता
वो जी, 100%। हम्म, हम्म, हम्म।
और कोई जीतने की वो मोहताज नहीं थी।
हाँ जी।
लेकिन ये एक ऐसी चीज है जो हम सबको शिक्षा देती है,
हम्म। जी, बिल्कुल।
सबको शिक्षा।
जी।
एक गलती मैंने की, मुझे जर्मनी से या लंदन से एक फाइल दी गई और मुझे कहा गया कि यहाँ आके निर्वैर जी को दे देना।
हम्म। हम्म। जी, जी।
मैं ले आई और पूरा हुआ तो Dadi janki भी आए साथ, दूसरी तीसरी फ्लाइट में आए होंगे, तो हम लोग मधुबन में ही थे।
हम्म। हम्म। जी, जी। हम्म।
आने से मैंने वो जो थी फाइल वो भाई सबको दे दी।
हम्म। जी।
दादी को मैंने वहाँ बता दिया था।
हम्म।
दादी ने मेरे से पूछा, तुमने वो फाइल का क्या किया?
हाँ।
मैंने कहा दादी मैंने दे दी।
हम्म।
दादी एक सेकंड के लिए मेरे को बोले, पहले मुझे दिखा।
हम्म। जी।
प्रोटोकॉल,
हम्म।
समझदारी है कि पहले दादी को दिखाऊं, बाद में वहां दो।
जी।
मुझे लगा मैंने बहुत बड़ी गलती कर ली है।
जी।
दादी ने इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहा, लेकिन मुझे लगा मैंने बहुत बड़ी गलती कर ली और मेरा मन चलता रहा।
हाँ जी। जी, जी। हम्म।
नेक्स्ट मॉर्निंग मैं दादी के पास गई, मैंने कहा दादी वेरी सॉरी, मेरे से ये भूल हो गई।
हम्म। हम्म।
दादी ने कहा वो तो कल हुई थी ना, तो कल की बात है ना, आज तो तो दादी का हमने प्यार बहुत पाया, समझदारी से ऐसे भी इस तरीके की समझ दे करके दादी ने कई प्रकार से बाबा से प्रीत, परिवार से प्रीत जुड़ाई।
<laughs> जी, जी। जी। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी।
और दादी को बहुत अच्छा लगता था क्वेश्चंस पूछना, तो दादी से हम प्रश्न पूछा करते थे, बहुत अच्छा लगता था उनको।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म।
तो कभी-कभी मैं जानबूझ करके, दादी है तो जानबूझ करके थोड़ा सा ऐसा प्रश्न कर, दादी कहती है तुम सीधा प्रश्न पूछो,
हम्म। हाँ जी। जी। <laughs> हाँ।
सीधा प्रश्न, तो अच्छा लगता था। तो ऐसे दादी जी की जो आत्मीयता, पालना, अपनापन, प्रोग्रेस, जिन लाइफ में, स्पिरिचुअल लाइफ में चलते चलते कुछ ऐसे टेस्ट आते हैं जहाँ पर आप थोड़े,
जी। हम्म। हाँ जी। हम्म। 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 हाँ, हल्के पड़ जाते हैं।
लेकिन दादी ने उस वक्त मुझे बहुत सहयोग दिया,
हम्म। जी, जी।
बहुत सहयोग दिया और गुप्त रीत से देती थी, किसको पता ना लगे।
हम्म। जी, जी। जी।
मेरे बैठ के समझा लेना, बताना, शक्ति देना, क्योंकि लोग कहते थे आप आशा का फेवर करती हैं, तो दादी कहती थी तुम मेरे सामने नहीं आना, अलग से आना।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। जी। <laughs> जी।
अब ऐसी
अपना तरीका दादी का।
ऐसी उनकी गुपचुप बातें जो जिन्होंने हमें सरवाइव किया है और स्विम थ्रू करना सिखाया है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। हाँ जी।
और दादी की जो विल पावर थी, पेशेंस थी, अद्वितीय है।
हाँ जी। हम्म। जी दीदी, हम कितना सुने, मन करता है और सुनते रहें आपको, लेकिन हम अभी छोड़ेंगे नहीं और नेक्स्ट एपिसोड में और भी दादी की विशेषताएं आपसे ज़रूर हम सुनते रहेंगे।
राइट।
हमारे साथ यहाँ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति।
ओम शांति।
दर्शकों, दादी जी एक गीत बहुत बार गुनगुनाया करते थे, मरना तेरी गली में, जीना तेरी गली में, मिट जाएगी हमारी दुनिया तेरी गली में। जीने का सलीका तो दुनिया में बहुत लोग सिखा सकते हैं, परंतु अदब और शान से मरना, यह तरीका तो सिर्फ दादी जी ने सभी को सिखाया। दादी जी की कमी तो हम सबको महसूस होती है, परंतु दादी जी जाते-जाते हमको इतना अपनी शिक्षाओं से भरपूर करके गई हैं कि अनेक वर्षों तक उनकी बातें हमें आगे बढ़ने की प्रेरणाएं देती रहेंगी। दादी जी के व्यक्तित्व से जुड़ी और भी बातें हम सुनते रहेंगे हमारे अगले एपिसोड्स में। देखना ना भूलिए। आज्ञा लेते हैं। नमस्कार। ओम शांति।